नए साल का ये पहला वीडियो 2023 में अगर कोई गलती कर दी हो तो माफ कर देना, क्योंकि 2024 में और भी होने वाली है। वैसे इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं उन Top 25 Films and Series के बारे में जो 2024 में आने वाली है एंड जिसके लिए मैं पर्सनली बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं। वैसे तो शायद 200 से भी ज्यादा Films and Series आएंगी इस साल, लेकिन ये रही मेरी most anticipated list. Well hello, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। नंबर 25 पे है Kung Fu Panda 4। शायद सुनने में आपको बचकाना सा लगे, लेकिन यार बचपन का प्यार है ये मूवी सीरीज, जिसमें स्टोरी के साथ साथ एक्शन, कॉमेडी एंड एंटरटेनमेंट का भरपूर तड़का होता है, जो आएगी 8 मार्च को हिंदी में भी। नंबर 24 पर है आलिया भट्ट की नई मूवी जिगरा, जिसका सिर्फ अनाउंसमेंट टीजर आया था, जहां ये स्टोरी भाई बहन की थ्रिलर जेल ब्रेक एस्केप पर बेस्ड होगी और इसका अनाउंसमेंट टीजर भी बढ़िया था। इवन मोर मैं इस फिल्म के लिए एक्साइटेड इसलिए भी हूं क्योंकि इस फिल्म के डायरेक्टर है वसन बाला, जिन्होंने रमन राघव, मोनिका ओ my darling, मर्द को दर्द नहीं होता, 83 जैसे मूवीज बनाई थी और ये मूवी आ रही है 27 सितंबर को। नंबर 23 पर है Furiosa. भाई मैड मैक्स फ्रेंचाइजी वैसे भी मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, ऊपर से ऐसे हाई लेवल प्रैक्टिकल इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे ना इस फिल्म में, जिसके सामने वीएफएक्स एंड सीजीआई भी फेल है। एंड इस बार तो थोर भैया भी जुड़े हुए हैं मूवी के साथ। मूवी आ रही है 24 मई को। और अब बारी नंबर 22 की, जो है Chandu Champion, जो बेस्ड होगी इंडिया के पहले Paralympic gold medallist Shri Murlikant Petkar ji के जीवनी पर, जहां एक स्पोर्ट्समैन की नेवर गिव अप वाली मोटिवेशनल कहानी हमें दिखाई जाएगी, जिसके लीड रोल में होंगे कार्तिक आर्यन और मूवी आएगी 14 जून को। नंबर 21 पर है अगेन कार्तिक आर्यन की ही फिल्म Bhool Bhulaiyaa 3, जिसका अनाउंसमेंट टीजर भी आया था। एंड Bhool Bhulaiyaa 2 ने बॉक्स ऑफिस पर झंडे गाड़कर ये तो बता दिया है कि कार्तिक आर्यन को अक्षय कुमार की जगह लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया था और अनाउंसमेंट टीजर से यही लगा कि इस बार आत्माएं जो है रूह बाबा के अंदर भी आने वाली है। फिल्म आएगी दिवाली के महीने में, डेट not yet decided. अब बारी टॉप 20 की, जिसमें 20वें नंबर पर है कॉप यूनिवर्स की Singham Again, जिसमें एक्टर्स की भरमार होने वाली है। अजय देवगन तो होंगे ही, लेकिन अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ, दीपिका पादुकोण, करीना कपूर, यहां तक कि अर्जुन कपूर तक दिख जाएंगे। And no doubt Singham franchise लोगों को वैसे भी पसंद है, तो थिएटर्स तो हाउसफुल होंगे ही। एंड ये मूवी आएगी 15 अगस्त को। 19वें नंबर पर है जोकर का second part. And my god, Joaquin Phoenix ने क्या कमाल का काम किया था फर्स्ट पार्ट में, and no doubt he won the Oscar for it. अब इसका सेकंड पार्ट आ रहा है जिसमें लेडी गागा भी होंगी हार्ले क्विन की रोल में। मूवी आएगी 4 अक्टूबर 2024 को। एटीन्थ नंबर पर है थलपति विजय की upcoming sci-fi thriller movie GOAT, Greatest of all time. Poster से ये movie टाइम ट्रैवल बेस्ड हो सकती है ऐसा दावा किया जा रहा है एंड कुछ लोग इसे जेमिनी मैन का रीमेक भी बोल रहे हैं। क्या सच क्या झूठ, मूवी आने के बाद ही पता चलेगा, पर ऐसी मूवीज इंडिया में वैसे भी बहुत कम बनती है, तो मेरा तो फुल सपोर्ट है एंड मैं वेट करूंगा इसका कॉन्सेप्ट बड़े पर्दे पर देखने के लिए, जो मोस्ट प्रोबेबली सब ठीक रहा तो दिसंबर 2024 तक रिलीज हो सकती है। नंबर 17 पर है स्त्री पार्ट 2, जिसके फर्स्ट पार्ट ने ऑडियंस को थिएटर तक खींच लाया था और इस मूवी ने कम बजट होने के बावजूद धुआंधार कमाई की थी भाई साहब। सेकंड पार्ट का अनाउंसमेंट तो आ ही चुका है एंड रिपोर्ट्स की माने तो इसमें भेड़िया यानी वरुण धवन का भी कैमियो रोल होगा। मूवी आएगी अगस्त 2024 में। नंबर 16 पर है अक्षय कुमार एंड टाइगर श्रॉफ की बीसीएमसी, नहीं BMCM, बड़े मियां छोटे मियां, जिसको इस साल की one of the best action entertainer कह के प्रमोट किया जा रहा है। ऊपर से बजट है 350 करोड़। बस टाइगर भाई अपनी गुलाटियां मारना बंद कर दे तो मूवी के लिए मैं तो एक्साइटेड हूं, जो आ रही है ईद 2024 में। फिफ्टींथ नंबर पर है रामचरण की Game changer, जो एक पॉलिटिकल एक्शन थ्रिलर मूवी होगी, जिसके डायरेक्टर है शंकर, जिन्होंने Indian, Nayak, Robot, two point O, Shivaji the boss, Vikram की आई मूवी, इन जैसी धमाकेदार मूवीज बनाई है। तो Game changer के लिए बहुत हाई होप्स है, जिसका बजट है 450 करोड़, जो आ रही है सितंबर 2024 में। फोर्टीन्थ नंबर पर है शंकर की ही डायरेक्ट की हुई मूवी इंडियन 2, जिसमें कमल हसन फिर से दिखाई देंगे और इस बार भी करप्शन पर ही फोकस किया जाएगा, जिसका ट्रेलर अच्छा था और फिल्म शायद अप्रैल से जून के बीच में कहीं रिलीज की जाएगी। तेरहवें नंबर पर है हमारे अपने इंडिया की पहली सुपर हीरो यूनिवर्स की शुरुआत जहां से होने जा रही है वो फिल्म हनुमान, जो अभी 12 जनवरी को ही रिलीज होंगी। एंड I know कि इसमें बहुत से फ्लॉज होने वाले हैं वीएफएक्स वगैरह को लेकर, लेकिन still I am damn excited to see कि डायरेक्टर ने किस विजन के साथ हमारे हनुमान जी को सुपर हीरोइक पावर्स के साथ जोड़ा होगा। बारहवें नंबर पर है एक सीरीज पंचायत का सीजन 3, जो टीवीएफ वालों का प्रोडक्शन है एंड ये लोग मिट्टी से जुड़ी कहानियां जिस तरीके से ऑडियंस के सामने रखते हैं, खुद ऑडियंस भी उस सीरीज का, उस कहानी का हिस्सा बन जाती है। सीजन 3 आ रहा है इसी साल, बस डेट अब तक डिसाइड नहीं हुई है, मे बी जुलाई के बाद और दिसंबर के पहले जरूर रिलीज की जाएगी। ग्यारहवें नंबर पर है Kingdom of the Planet of the Apes, और प्लैनेट ऑफ the apps की कोई भी मूवी उठाकर देख लो, इसके CGI, VFX, even story line में किसी तरह का कोई फ्लॉज नहीं निकाल सकते। मूवी आएगी मई महीने में, वो भी हिंदी में। और अब बात मेरे most anticipated top 10 movies and series की। आप नंबर 1 की मूवी तब तक गेस करके रखिए क्योंकि वो सरप्राइज है। एंड इसका मतलब ये नहीं है कि सीधा स्किप मार के नंबर 1 की मूवी देख लो, लिस्ट सुन लो पहले। तो नंबर 10 पर है Pushpa 2, I mean Pushpa 2। और जिस तरह से पुष्पा के फर्स्ट पार्ट ने बॉक्स ऑफिस पर गदर मचाया था, इसकी स्टोरी, इसका म्यूजिक, इसके कैरेक्टर्स, डांस स्टाइल सब रील्स पर वगैरह वायरल हो रहे थे, जिसकी वजह से इसकी हाइप और भी ज्यादा बढ़ गई और लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि आगे क्या होने वाला है पुष्पा the rule में, जो आ रही है 15 अगस्त को। नंबर 9 पर है एक सीरीज मिर्जापुर का सीजन थ्री। इसके दोनों पार्ट्स ने दर्शकों को खूब मजे दिलाए, हर कैरेक्टर्स को लोग पसंद करने लगे, इतना कि लोग उनको एक्टर्स के नाम से नहीं कैरेक्टर्स के नाम से पहचानने लगे। बबलू, गुड्डू, मुन्ना भैया, जिसका सीजन थ्री इसी साल आने वाला है, जो इस साल के सेकेंड हाफ में किसी भी मंथ आ सकता है। नंबर आठ पर है Kangua, actor Suriya in very different अवतार, जिसका टीजर आया था और उसने सबको हिला के रख दिया। ये एक पीरियड थ्रिलर फिल्म होगी जो रिलीज होगी 12 अप्रैल को थिएटर्स में। नंबर सात पर है junior NTR starrer period drama film Devara या Devara, जिसका सिर्फ पोस्टर ही काफी है इसकी हाइप बढ़ाने के लिए। इवन इसमें सैफ अली खान और जाह्नवी कपूर भी होंगे। ये फिल्म दो पार्ट्स में आएगी और पहला पार्ट आएगा 5 अप्रैल 2024 को। नंबर 6 पर है Kalki 2898 AD, जिसमें Prabhas तो है ही, लेकिन ये एक फ्यूचरिस्टिक मूवी होने का दावा कर रही है। साथ ही साथ इसके रूट्स जुड़े हुए होंगे हमारे इंडियन कल्चर एंड हिस्ट्री से, इवन माइथोलॉजी से भी, जहां Prabhas एक बार और श्री विष्णु जी के Kalki अवतार में शायद हमें देखने को मिले। इतना ही नहीं, इसमें अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण, दुलकर सलमान जैसे बड़े-बड़े एक्टर्स भी है। फिल्म वैसे तो आ रही थी 12 जनवरी 2024 को ही, लेकिन उस दिन बहुत सारी मूवीज आ रही है, तो कल की मूवी श्योर शॉट पोस्टपोन हो ही जाएगी। नंबर 5 पर है Godzilla X Kong the new empire, और भाई साहब ट्रेलर ने दिल जीत लिया। इसके विजुअल्स वगैरह एकदम रियलिस्टिक है एंड अब Godzilla and Kong team up होकर एक नए मॉन्स्टर से लड़ने वाले हैं। मूवी आएगी यूएसए में 12 अप्रैल को, बट यहाँ इंडिया में शायद एक दिन पहले यानी 11 अप्रैल को आ सकती है। वैसे गूगल 14 अप्रैल बता रहा था, लेकिन मेरा मानना है कि एक दिन पहले यानी 11 अप्रैल। फोर्थ नंबर पर है थंगलान या थंगलन या थंगालन, व्हाटएवर, जो केजीएफ के रियल स्टोरी को हमारे सामने रखेगी in a very grounded way, जिसमें विक्रम सर को पहचानना भी मुश्किल है, ऐसा रोल किया है उन्होंने। टीजर आया था तो मैं बहुत खुश हो गया था इसे देखकर, और अब मैं मूवी भी देखना चाहता हूं जो आएगी जनवरी 26 को, इसी जनवरी 26 को। नंबर 3 पर है my all time favourite naughty super hero Deadpool, जिसका थर्ड पार्ट आ रहा है वुल्वरीन के साथ, और इतना ही रीजन काफी है इस मूवी का हाइप क्रिएट करने के लिए। ऊपर से इसके स्टोरी लाइन में मल्टीवर्स का भी तड़का लगने वाला है, सो I am तो इन भाई। मूवी शेड्यूल्ड है वैसे तो 26 जुलाई यानी कि मेरे बर्थडे पर, पर बुक माई शो पर इसकी डेट 6 सितंबर बता रहा है। कभी भी लाओ, मेरे को मूवी इसी साल चाहिए बस। नंबर 2 पर है Kantara Chapter 1, जो कांतारा फिल्म का प्रीक्वल होगी एंड इसका अनाउंसमेंट टीजर ही इतना बढ़िया था कि आपके शरीर का एक भी हिस्सा नहीं छूटेगा जिसमें गूजबम्प्स ना आए हो, एक हिस्सा छोड़कर आंखें। और मेरे most awaited, most anticipated, most hyped list में फर्स्ट नंबर पर है Badass Ravikumar.
जी हाँ, मेरी लिस्ट है भाई, कुछ भी हो सकता है। और हिमेश सर ने इसका टीजर जो लाया था, ऐसा टीजर लाके उन्होंने बता दिया कि वो क्या-क्या कर सकते हैं।
मूत देता है।
भाई मैं वहीं पर फ्लैट हो गया। मुझे बस किसी भी हाल में ये मूवी देखनी है, चाहे मेरे करोड़ों लग जाए मुझे परवाह नहीं, मैंने देखनी है बस। और मूवी आ रही है 11 अक्टूबर को, आपको भी देखनी है, छोड़ना नहीं इस मूवी को, बिल्कुल नहीं छोड़ना। वैसे 11 अक्टूबर को आ रही है यार, बहुत दूर है मूवी, लेकिन सह लेंगे थोड़ा सा हमारे हिमेश सर के लिए। बाकी आप बताओ, आप कौन से मूवी के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो? कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब तो आप कर ही लोगे। बाय।